कि नमस्कार केपरी इंस्टुट आफ मैनल थेरपी और केपरी स्पाइन क्लिनिक से मैं डॉक्टर दीपक कुमार आपका सौगत करता हूं इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि टोटल ली रिप्लेस्मेंट टी के आर गुटना बदलने की सरजरी के तीन से चार हफते बाद हमारी पुरानी रिलीज की हुई वीडियो के एडिशन में करनी है यदि आपने वह वीडियो ना देखी हो तो वह वीडियो एक बार जरूर देख लें और इन एकसराइजिस को पुरानी वाली वीडियो में दिखाए गई एकसराइजिस के साथ करें इन एकसराइजिस को करत बहुत अच्छे रिजल्ट मिलें जैसे कि मैं अपनी पुरानी वीडियो में भी लगातार बोलता आ रहा हूं कि इन एक्साइज को करते समय किसी भी तरीके का दर्द नहीं होना चाहिए हलका-फुल का stress या strain आएगा वो भी खुद चले जाना चाहिए ओवर्डू नहीं करनी है इन एक्साइज को दिन में सिरफ दो बार करनी है सुबह और शाम और हर बार दस-दस बार आपको यह एक्साइज करनी है सिदे लेटने के बाद affected या operated leg को एक या दो पिलो के उपर रख लें और पिलो को इस तरीके से ankle के नीचे रखें ऐसा रखने के बाद आप अपनी quadricep muscles को tight कर सकते हैं और उसको 5 seconds के लिए hold करें तता इसके लावा आप पंजे को भी उपर से नीचे की तरफ चला सकते हैं इस exercise को करने से आपको तीन फाइदे होंगे एक तो quadricep muscles भी आपकी standard हो जाएगी पैर की swelling भी आपकी उतर जाएगी और जो की अक्सर देखा जाता है कि पीछे का capsule, knee joint का capsule tight हो जाता है तो वो knee joint का capsule भी tight नहीं होगा मैं recommend करूँगा कि दिन में 3 बार आदा आदा घंटे के लिए पैर को इस तरीके से रखकर लेट जाएं एक्सेसाइज मैं सिर्फ 5-10 बार करने के लिए बोल रहा हूं लेकिन लेटने के लिए मैं बहुत बता रहा हूं कि दिन में 3 बार आदा आदा घंटे के लिए पैर को इस तरीके से रखकर लेट जाए यदि पीछे का कैपसूल टाइट हो गया हो और गुटना पूरा सीधा ना नीचे जाए उसके बाद में अटेंडेंट अपने हाथ को टीबिया और फिबला के अपर एंड पर रखकर या जॉइंट लाइन के नीचे एक हाथ इस तरीके से और एक हाथ इस तरीके से उपर इन दोनों हाथों से धक्का नहीं देना है सिरफ पेशन को सपोर्ट करना है ब इस वाले हाथ को थोड़ा सा उपर की तरफ पूश करें या चोड़िए फिर से पूश कीजिए और चोड़िए फिर से पूश कीजिए और ठीला चोड़िए यह बिसिकली एंटीर ग्लाइड है नीच जॉइंट का एक्सेंशन गेंड करने के लिए गुटने के दर्द में अक्सर देखा जाता है कि भार का ये स्ट्रक्चर टाइट होता है जिसे हम लैटरल रेटनोकलम भी कहते हैं और ये टाइट होने को यह से पूरा पटेला भार के तरफ शिफ्ट हो जाता है तो इसलिए हमें ये लैटरल रेटनोकलम को रिलीज करना य फोगा में पर हल के हाथ से इस तरिके से मसाज करें विर डिसकंफट अपको होगा ऐसा करने पर लेकिन दर्द नहीं होना चाहिए सřा से इस चीज को हफे खुटने को मोड़ कर भी आपको करना चाहिए इसे अलगर एंगल में गुटने ऊछ अधा और करकर हर एंगल में आपको इसको रिलीज करने के लिए हलकी हाथ से इस तरीके से मसाज करने के लिए बैट पर सीधा लेट जाएं जिसे हम सुपाइड लाइं भी बोलते हैं और अफेक्टिड लैग में कोई दुपट्टा चुन्मी या बैल्ट इस तरीके से बांध लें उसके और वापिस लेके आएं फिर से खी चिया उसको और जब आपको स्टेश्ट फ्पील होना शुरू हो जाए तो वहाँपर 1-10 सकंद के लिए होल्ड करेंगे और फिर गल्प्थ सब्सेघ method के लिए होल्ड किजिए और फिर बापिस लेकिए लेक्टर मसल्स जो की थाई के अंदर की मसल्स होती है उनको सेल्फ स्ट्रेचिंग करने के लिए एक बहुत अच्छा तरीका है जिसमें दर्द भी कम होता है इसमें आप बैट पर सीधा लेटने के बाद में पैरों को बैट के दोनों तरफ इस तरीके से लटका ले इसके को बढ़ा दीजिए ताकि दोनों हाथ आगे रखे जाए दोनों हाथ आगे रखने के बाद आम मसल्स को यूज करते हुए जितना असानी से आगे जा सकते उतना आगे जाए ताकि आपको थाई के अंदर वाली मसल्स में स्ट्रेच फील होगा फिर बापिस आए जब आपको असानी से कर सकें सेक्साइज को उतना ही करना है ज्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है ऐसे दस बार कर सकते हैं उसके बाद अराम से फिर से सहारा लेके आहिस्ता से लेट जाए इसी भी उची चेयर एर टेवल पर इस तरीके से बैट जाए और घुट्टे को चेयर से काफी भार रखें अब उसके बाद अफेक्टिड लेक को अनफेक्टिड लेक से पीछे की तर धक्का दें इससे आपको रेंज ओफ मोशन बढ़ाने में काफी मदद मिलेगी इस तरी दखका दें और फिर बापिस ले आएं फिर से फिर से पीछे की तर धक्का दीजिए और बापिस लें इसी के अंदर अगर आप चाहें तो क्यूप मसल्स को यूज कर सकते हैं थाकि बापिस आते हुए आपको resistance मिले इससे पीछसे हमें एक तीर से दो निशाने होंगे जाते साते हुए हमारे कोडिस्ट मसल्स की स्टेंद निंग एक्साइज भी हो जाएगी फिर से बापिस धक्का दीजिए वहां तक धक्का देना है जहां तक आपको हलका का दिसकंफर्ट फील हो दर्द नहीं होना चाहिए और बापिस आते टाइंग इस पैर से डिस्टेंस देना है अफेक्टिड लैक पे या अपरेंटिड लैक के ओपर ताकि कोडिस्ट की स्टेंदिंग एक्साइज हो जाए किसी भी ऊची टेबल या चेर पर इस प्रकार से बै के से हिप जॉइंट के अंदर इंटर्नल और एक्स्टर्नल रोटेटर की स्टेंदरिंग शुरू हो जाएगी लुख जाएं और यदि आप चाहें तो इस जगा पर एंकल के पास में आदा या एक किलो का वेट कफ भी बान सकते हैं इसी भी उंची चेर या टेवल पर इस प पर उठाएं और यहां पर पांस सेकंड होल्ड करने के बाद धीरे धीरे नीचे ले जाएं फिर सोब पर हवा में उठाईए और फिर नीचे ले जाएं ऐसा करते समय आप अपने हाथ को टेबल पर साइड में रख सकते हैं जिससे कि आप पीछे की तरफ ना जुगें बहुत मरीजों में ऐसा भी दिखा गया है कि उनकी ग्लूट मसल्स एक्टिवेट ही नहीं होते हैं यह काम ही नहीं करते हैं तो उनको एक्टिवेट करने के लिए हमें पेशेंट को अफेक्टिड लेक को या अपरेटिड लेक को थोड़ा एक्स्टरनल रूटेशन में इस कुझा करने के लिए निज़ा चोड़िए फिर से स्कुझ कीजिए निज़ा चोड़िए स्कुझ कीजिए और पांस सेकिन के लिए खोल्ड रखिए इस तरीके से ग्लूटियल मसल्स का एक्टिवेशन सिखाना बहुत इजी होगा और स्टेंदिंग एक्साइज भी बहुत अच्छी होगी। पेशन को एक फ्लाइट सर्फास पर बिल्कुल सीधा खड़ा करके हाथ में कोई भी सपोर्ट चाहे वो रेलिंग हो या चेयर हो या आप खुद सपोर्ट कर सकते हैं ताकि पेशन के गिरने की संभावना ना रहे हैं और फिर उसको अपने पंजों के उप और फिर बापिस एक फिर से और फिर बापिस इसी पोजिशन में पेशन को हील के ओपर भी आप खड़े होने के लिए बोल सकते हैं और अगर पेशन कर पा रहा है तो उनको पांच सेकेंड के लिए होल्ड करने के बोलिए पीछे नहीं जुकना है आपको सिरफ पंजे को पर उठा रहे हैं आप सपोर्ट लेके रखिए थाकि पेशन गिरे ना इम्बैलेंस ना हो इसी तरीके से पेशन को एक पैर आगे एक पैर पीछे रखने के लिए बोलिए और दीरे अफ्टेटिट लेक पर या ऑपरेटीट लेक पर वेट ट्रांसफर करने के लिए बोलिए बुटने को मोड़ना नहीं है ऐसे में सीधा वेट को आगली तरा ट्रांसफर कीजिए अब उस पयर को पीछे और दूसे ठाra आगे रखने अब अफेटीट लेक हमारा पीछे ही तरफ है और अंफटिट लेक आगी तरफ है और फिर से वही एक्सराइज करेंगे और पीछे लेक पर वेट रांसफर कीजिए इस एकसर इस से को को चलने में या कोई भी खड़े हो ताकि patient की गिमने इस संभावना ना रहे imagine की आगे हमने कुछ support दे रखी है अब weight को पहले एक leg पर transfer कीजिए और फिर operated या affected leg के उपर transfer कीजिए फिर दूसरे leg के उपर transfer कीजिए फिर इस leg के उपर weight transfer कीजिए patient को इस तरीके से आप forward walking के लिए भी training करने के लिए बोल सकते हैं और इसी direction में backward walking भी करें याद रखें कि surface non slippery हो संतल हो उबर खावर ना हो फिर से आगे की तरफ से लिए एक बार दीरे दीरे और अब पीछे की तरफ आ जाएं फिर से आइस्ता आइस्ता balance बना कर इस से कुछ एक आपकी eccentric muscle है उनको release करने में मदद मिलेगी अब इसी दरगे से side way walking की किजिए भीरे भीरे इससे hip abductor की standing exercise होगी और balance बनाने में भी मदद मिलेगी जब patient ये सारी exercise अराम से कर सकाए तो पैरो में आदा आदा या एक एक किलो का weight cup भी बांग सकते हैं पैशिंट को किसी chair या railing के सामने खड़ा करके ताकि वो उससे support ले सके और गिरने की संभावना बिल्कुल ना हो अपने operated leg को या affected leg को bend करें खड़े खड़े इस तरीके से bend करेंगे फिर सीधा लाएंगे फिर bend कीजिए और सीधा कीजिए यदि patient इस exercise को असानी से कर पा रहा है तो आप ankle के उपर आदा या एक किलो का weight cup भी बांग सकते हैं इसी तरीके से ये exercise दूसरे leg से भी करें अनफेक्टिड लेक से ताकि दोनों पैरों की muscle balance बराबर बना रहे एक बार एक पैर से कीजिए एक बार दूसरे पैर से कीजिए इसे को किसी ग्रिल या रिलिंग के सामने support देके इस तरीके से खड़ा कर दें उसके बाद affected leg को पीछे ले जाने के लिए और थोड़ा सा पीछे लेगे जाए और अनफेक्टिड लेग का नी को बैन कीजिए और आगे की तरफ थोड़ा सा लीन कीजिए इससे पीछे काफ मसल की स्ट्रेचिंग होगी फिर से कीजिए और बापिस ऐसा करते हैं आपको ध्यान रटना है यह exercise आप दो तरीके से कर सकते हैं दोनों ही तरीके से करना चाहिए इस पोजिशन रुप पूसरी को किसी रेलिंग या विंडो के सामने ख़डा कर दें और एक अच्छा मदबूत सपोर्ट दें उसके बाद अफेक्टिट लाइक को पीछे की तरफ ले जाएं वेयरी गुड अनफेक्टिट नी को आगे की तरफ मोड़ लें और आगे की तरफ अब लंच कीजिए और चर्षकों पीछेक कि तरफ ले जाएं आगे तरफ ताकि आपके हिप इंखिस स्ट्रेचिंग वापिस यह जाए फिर से आगे लंच कीजिए और फी दीर फिर से बाद उसे सपोर्ट ने ताकि पिशेंगी गिरने की संभाव में बिल्कुल खता हो जाए उसके बाद अफेक्टिड लेक को पीछे की तरफ से क्रॉस करें ताकि बाहर की इससे उसको स्ट्रेचिंग फील हो और ऐसा करने लिए पाल उसे अनफेक्टिड साइड में हलके से धीरे बैंट करने के लिए बोलिए फिर बापिस आए फिर से बैंट कीजिए और फिर बापिस आए ध्यान रखिए यह एकसाइज आपको उतनी करनी है जितनी पसानी से साइड में जुक सकते हैं बहुत ज्यादा ना करें और अपना बैलेंस बनाए रखें यदि आप चाहें तो हमारी वेबसाइट कैपरिस्पाइंट डॉट कॉम पर जाकर ऑनलाइन कंसल्टेशन की भी फैसिलेटी ले सकते हैं अगर आपको कोई भी कोशन हो तो कमे आपके जरिये उनको भी फाइदा पहुंच सके अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन जरूर दबाईएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन को जरूर हिट कीजेगा ताकि आपको हमारी हेल्थ रिलेटिट एजुकेशनल वीडियो टाइम टू अन्यवाद, see you soon on some other topic.